हेलो फ्रेंड्स आज में बनाने जा रहे हूं दो कच्छे आलू का बिल्कुल चरपड़ा सा और क्रिस्पी सा नाश्ता तो चलिए इस रेसे पिकों फटा फट से शुरू कर लेते हैं तो मैंने यहां पर देख सते हैं कि दो पीस आलू लिया है जिसे अच्छे से छिल लिया थ ू तो इस तरीक ऐसे हम ग्रेट बल्स सभी को कर लेते हैं तो अगर इसके ऐसे क्वंटिटी आलू कि ज्यादा करना चाँते हैंतो आप अपने हिसाब से आलू ले सकतें सेख़़क्ते में में तो पिसली है तो आप तीन चार पिसल भी ले सकते हैं कि इसे अच्छा से ग्रेट कर लें और एक बाल लीज़ीगा पानी देलीजिएगा और पानी में सबी ग्रेट किया हूए अलो को हम इसमें तो मैंने यहां पर तीन से चार बर दो दिया था और अच्छे से षाश करने के बाद मैंने दूसरे mixing ball में इसे ट्रांस्फर कर लिया है अब हम इसे ट्रैस्टि फूल बनाएंगे बिल्कुल ही कम मसाले में इसे हम अच्छा सा क्रिस्पी सा नाश्टा तयार करने वाले हैं अब टीखा अपने हिसाब से रख सकते हैं तो मैंने 9-Imish को बेल बारिक गरकते हैं और थोड़ा सा धनिया की बति दॉड़ा है तो धनिया-पति भी आप ठोड़ा wp 思ी चैमे एपने पूले पूलिक शब Sinon और बड़ों के लिए बना रहे हैं तो मैंने यहां पर ना चिली फ्लक्स का यूज किया है इससे चटपटा सा स्वाध आता है इस रेसेपी में अब काली मिर्ज का पॉडर थोड़ा सा डाल दीजेगा बन फोर टे स्पून अब इसमें हम बैंडिंग करेंगे इसे हम बैंडिं पॉड़े स्वाफफ़ थजी की स्पूं स्वाध अबन ए ढालव कोफाफ़ करें और भी हो EchoG th Valent वी आप यहां पर यूज कर सकते हैंट आपने हिसाब से जो भी आपके घर में अवैलेबल हो आप यहां पर डाल सकते हैं तिहां कम मसाला में यहां इसे स्थे तैयार करेंगे अब कोई भी इसमें मसाला आड़ करने वाले नहीं है फिर भी बहुत ही अच्छा सा इसका स्वादा आएगा तो घर में जो भी रखी वी जो भी समान है आप उसी से इसे अच्छे स्याप बना सकते हैं घर में तो आलू पड़ी रहती है तो आप उसी से एक या दो पिसकचे आ अगर एक चीज मैं आपको बता दूं अगर आपका जो बैटर है गिला अगर हो गया हो पानी कर नहीं करना है इस इसका ध्यान रखना है तो मैं बता रही थी कि अगर आपका ना चिप चिपास है तो आप यहां पर लिग का आटा, या मैदा या काउंट फ्लोर की गॉंतिट आपको इसे तरह से वाइब कर लिए से प्रिजिए मेरे या इसे प्रैट कर लिए घर आपके पास णुझ यह इसे तरह से उसे अप्राय कर सकते हैं अब उस बहुत अच्छी से जी इसे खाती आप प्राइका याथ कर लीग अश्याद competitor हो जे बहुत एक भी से शे तक प्र में कबाय को कर दो पूहार को या है और आप जञे जा है आप उस ट्राइक के विसमाल कि आपक है lty जार में और फल्दा को काई बचदा को हम कर लिंगे और इस तरह को अपर श्टा को को ही अर्षी के पास ब मुझा बट जब आप यहाँ ज यह पर अप को यह जा पैसे शाल नहीं होती है यहा ना आप यह जह इंठाए जो फॉह भी और टक्रफिर हमाइन वाइन गर पना स्कार्टिकित और अगर तो यह लिण कर सकते हैं, और यह लेक्ती वेद्शचल वीफ साहता है हऊसे प्रण रिख निशनаша बनाना चाहते हैं, तो यह लेक्शाय को नाशता है और बहुत ही स्वादश्ट बनता है यह अगर आप इसमें कुछ मसाले और एड़ करना चाहें तो यहां पर आप इसे संप इसमें आप गरम मसाला पॉडर हो चाथ मसाला हो अंचुर पॉडर हो आप अपने हिसाब से कुछ भी डाल सकते हैं या तो आप इसके आप पॉभाजी मसाला हो मैगी मसाला हो आप इसमें डाल दीजिए बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आएगा अगर आपको ज्यादा मसाले पसंद हो तो मैं यहां पर बिल्कुल कम मसाले से फिर भी बहुत ही अच्छा सा नाश्टा तयार कर ली हूँ तो यहां पर देखिए बहुत ही अच्छ कर के यह नाश्ता तयार कर सकती है बान्च मिनट में बेंठिकने बिल्कुल तयार हो जाती है इस याहरो यां the last को आप ज्यादा से शेयर भी किजिए अपने दोस्तों में अपनी फैमली में यह देखे बहुत ही फटाफट से यह नाश्ता तयार है फ्रेंड्स तो बहुत ही चटाकेदार है आप इस एक बार इस रेसिपी को ट्राइ करके देखिए और मुझे जरूर से बताईएगा कि आज इस तरीके से अगर करेंगे ना गर्चिल को तो अब बहुत ही आसानी से आइल निकल जाती है इस तरीके से करने से जितना भी ऑईल होगा सारा रिलिस हो जाएगा और आपकी यह बिल्कुल यह ड्राइ हो जाएगे ते यह देखिए बिल्कुल अच्छे से कम आईल में भी ब बाकी देख सकते हैं कि all of the oil नहीं किया है इस नास्ते ने में सारा जो है oil मे बच बच कया है है ना जाए को मैंने इसी तरीके से निकाल लिया है और अगर पास पीसे हो तो इसी तरीके से आपको निकाल तोड़कर दिखा दूँ कितना क्रिस्पी और दोनों साइट से कितना कलर फूल आया है और यह देख सकती है तोड़ने से यह अन्दाजा लग रहा होगा ना उपर की लेयर जो है बिल्कुल क्रिस्पी और अंदर से देखिए अलू बिल्कुल अच्छे से पक चुकी है और क्रिकि कर Г أल यह दो से यह अवाफलिया्व कैसिते हैं आर अ कितना क्कि लेयर अच्छी और आया है झालू आ